हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करना। अगर आप चाहो तो फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें no doubt Russia and Ukraine से रिलेटेड दोस्तों एक बहुत ही बड़ी खबर यहाँ पे सामने आ चुकी है। मतलब पूरा कहानी में ट्विस्ट आप बोल सकते हो। एंड वो ट्विस्ट कैसा है, नेगेटिव है। नेगेटिव मतलब जो अभी मतलब जो लेटेस्ट अपडेट सामने आ रहा है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। वो क्या अपडेट है मैं ज़रूर उसके ऊपर जाऊंगा, बट आप सब लोग पता है फॉर्मेलिटीज़ करके जाएंगे। यहाँ पे सारी चीज़ें हम लोग स्टेप बाय स्टेप देखते रहते हैं। जैसे कि सेंसेक्स की बात करें, गैप डाउन क्या एक्सपेक्टेशन था, यस बहुत बड़ा गैप डाउन ओपनिंग देखने को यहाँ पे मिला एंड उसके बाद थोड़ा सा रिकवर होते हुए बाजार देखने को यहाँ पे मिला है। नेक्स्ट अगर हम लोग सेम निफ्टी फिफ्टी की भी बात करें तो गैप डाउन यहाँ पे एक्सपेक्टेड था, एज यूजुअल आप लोगों ने देखा होगा गैप डाउन एंड उसके बाद थोड़ा सा रिकवर यहाँ पे देखने को मिला है। कल भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया था कि रशियन मार्केट नो डाउट बहुत ही ज़्यादा तेरह परसेंट, पंद्रह परसेंट, अट्ठारह परसेंट तक गिरे थे। इतना गिरावट तो हमारे मार्केट में होगा नहीं, अब डेढ़ से दो परसेंट के बीच में यहाँ पे पकड़ सकते हो। तो गैप डाउन ओपनिंग वैसे ही हम लोगों को देखने को मिली, बाद में थोड़ा बहुत रिकवरी देखने को मिला है। सो रिकवरी देखने को मिला मतलब कोई पॉजिटिव न्यूज़ है नहीं दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं है। सो स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले अमेरिकन बाजार, उसका कोई रिलेवेंस नहीं क्योंकि कल के दिन ये तो क्लोज था। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें फिलहाल तो रशिया का मार्केट ही इंपॉर्टेंट है। मैं एक बार इसको रिफ्रेश कर लेता हूं तो आप लोगों को यहाँ पे समझ में आएगा कि कितना क्या चल रहा है यहाँ पे। तो रशिया मार्केट अभी भी तनाव में चार परसेंट एंड वो भी कब, कल के दिन भी तेरह पंद्रह परसेंट गिरने के बावजूद। सो अभी भी स्थिति तनाव वाली ही देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें अमेरिकन बाजार का फ्यूचर, तो अमेरिकन बाजार का फ्यूचर अभी हम लोग कह सकते हैं ये एक पॉजिटिव साइन थोड़ा बहुत देखने को मिल रहा है। बीच में तो दोस्तों ये दो सौ से तीन सौ पॉइंट डाउन चला गया था। ये देखिए आप लोग चार्ट पैटर्न में देख सकते हो, बहुत ही नीचे था, बट अभी फिलहाल अच्छा खासा रिकवरी देखने को यहाँ पे मिल रहा है, बहुत अच्छी खासी रिकवरी देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो यूरोपियन मार्केट्स, यूरोपियन मार्केट्स में भी देख सकते हो सभी जितने भी मार्केट्स है बिल्कुल बॉर्डर पे चलते हुए देखने को मिल रहे हैं, पॉइंट पॉइंट पे चलते हुए देखने को मिल रहे हैं। इनकी जो ओपनिंग थी यूरोपियन मार्केट्स की वो भी प्रेशर वाली थी, नो डाउट यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं जो इवेंट है उन्हीं के बाजार के करीब देखने को मिल रहा है। एंड रशिया का मार्केट अभी भी तनाव वाला ही है, चार परसेंट, यहाँ पे भी आप देख सकते हो लगभग चार परसेंट। सो यहाँ पे जितने बेसिक बातें थी वो मैंने आप लोगों के सामने रख दी। अभी आ जाते हैं दोस्तों रशिया वर्सेस यूक्रेन से रिलेटेड अभी तक क्या सीक्वेंस हुआ है वो भी मैं बताऊंगा, एंड अभी कहानी में क्या ट्विस्ट आई है जो कि एक नेगेटिव है वो भी मैं आप लोगों को इसी वीडियो में कंटिन्यू करने वाला हूँ। सो दोस्तों कल के दिन की अगर मैं बात करूँ तो लेट नाइट एक बहुत ही बुरी खबर आई थी। बुरी खबर मतलब मिस्टर पुतिन का एक स्टेटमेंट था। उन्होंने कहा कि मैं जितना हो सकता था बातचीत मैंने कर लिया है, बट मुझे नहीं लगता अभी यही मसला बातचीत से हल होगा।
आप देख सकते हो एक पावरफुल कंट्री, पावरफुल मतलब यूक्रेन एंड रशिया में देखा गया तो रशिया जो डिसाइड करेगा वही होने वाला है। यूक्रेन तो डिफेंडिंग मोड में है, ये अटैकिंग मोड में है। सो अटैकिंग मोड वाले पर्सन अगर ये बात कर रहे हैं कि बातचीत अभी मुझे नहीं लगता कि शांति प्रस्ताव जितना भी था वो कोई नज़र नहीं आ रहे आगे, तो इनडायरेक्टली आप बोल सकते हो कि शायद से वो मतलब अटैकिंग जैसी यहाँ पे बात यहाँ पे कर रहे थे। सो इसके कारण ही कल हम लोग को बहुत ज़्यादा बाजार मतलब नेगेटिव जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला था रशियन बाजार की अगर हम लोग बात करें तो, जो कल भी हम लोगों ने यहाँ पे देखा था। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करें आज के दिन की सबसे बड़ी कहानी में ट्विस्ट वाली खबर, ऐसी ट्विस्ट वाली खबर जिसके चलते बाद में अमेरिका तो पूरी तरीके से भड़क गया, उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे यूके की भी बात करें तो वो भी यहाँ पे मतलब भड़क गया। मतलब ऐसा क्या यहाँ पे हुआ है। एंड बाकी भी यूरोपियन कंट्रीज़ की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो मतलब लिटरली वो भी डिसअपॉइंट यहाँ पे हो चुके हैं रशिया के रवैये से। सो ऐसा क्या हुआ है, रशिया ने ऐसा क्या किया जिसके चलते ये सभी के सभी यहाँ पे अभी क्या हुआ है, रशिया के अगेंस्ट जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो दोस्तों ये बात समझने के लिए थोड़ा सा मैप ओपन करना पड़ेगा, राइट। हमें ज़्यादा डीप हिस्ट्री में नहीं जाना है, बट आप देख सकते हैं, देखिए ये है यूक्रेन इतना बड़ा, ठीक है, और उसी के साइड में रशिया देख रहे हो, बहुत सारी जगह पे इनकी बॉर्डर्स हम लोग को लगती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो दोस्तों हर कोई कंट्री की अगर हम लोग बात करें ना, जिनके बॉर्डर शेयर्स होते हैं, कोई ना कोई यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, राइट। इंडिया की भी अगर हम लोग बात करें, आजू बाजू कंट्रीज हम लोगों ने देखी है, चाइना की बात करें, पाकिस्तान की बात करें, राइट, हम सभी लोगों ने यहाँ पे देखा है, तो हर एक कंट्री में कुछ ना कुछ ये कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है। सो दोस्तों यहाँ पे दो ऐसे जगह है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, लुहांस्क एंड डोनेट्स्क की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये ऐसी जगह है दोस्तों, ये देखिए मैं यहाँ पे आप लोगों को मार्क करके यहाँ पे बताना चाहूँगा, ये किसके अंदर आता है, ये यूक्रेन के अंदर आता है। बट यहाँ पे जो मैक्सिमम जो पॉपुलेशन अगर आप देखोगे ना, वो यूजुअली है तो यूक्रेन वाली ही, बट वो रशिया को सपोर्ट करते हैं। मतलब बोल सकते हो कि वो रशिया को साथ जुड़ना भी चाहते हैं, आप ऐसा भी बोल सकते हो, बट है यूक्रेन में ही। सो यहाँ पे क्या होता है, यूक्रेन के जो फोर्सेस है यहाँ पे इनके साथ भी फाइट चलती रहती है, एंड यहाँ पे जो लोग हैं, राइट, वो भी क्या करते हैं, इनके ऊपर अटैक यहाँ पे करते रहते हैं, ये सारी चीज़ें चलती है। एंड रशिया इनको यहाँ पे हथियार प्रोवाइड करना, सपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड करना, ये चीज़ें चलती रहती है। सो दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ है, तो यहाँ पे मिस्टर पुतिन ने कहा कि अगर आप वॉर रोकना चाहते हो तो ये जो दो इलाके हैं, राइट, इसको यूक्रेन से अलग कर दो। यस, ये लुहांस्क की बात करें या फिर ये डोनेट्स्क की बात करें, इन दोनों को अलग कर दो एंड इन दोनों को अलग अलग कंट्री यहाँ पे घोषित कर दो। ये रशिया मतलब मिस्टर पुतिन ने ये बात यहाँ पे अभी सबके सामने यहाँ पे रखी है। सो दोस्तों इस बात के बाद अमेरिका चिढ़ गया है, यूके भी चिढ़ गया है, फ्रांस भी हम लोग कह सकते हैं चिढ़। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए अभी तक इतने सारे बातचीत हुए, ये तो मुद्दा कभी उन्होंने बोला ही नहीं, मतलब वो ऑलरेडी दिमाग में ये सारी चीज़ें लेकर चल रहे थे। बट मुद्दे मतलब देखा गया तो जो इसके पहले जो टॉक इनके चलते थे वो तो मतलब आप ऐसा भी बोल सकते हो कि टाइम पास ही चल रहा था, क्योंकि मिस्टर पुतिन ऑलरेडी ये यहाँ पे दिमाग दिमाग में सेट करके चल चुके थे, उनका प्लान रेडी था कि इनको यहाँ पे सेपरेट करना है एंड अलग कंट्री करके यहाँ पे घोषित करना है। सो ये डिमांड उन्होंने तो इससे पहले कभी बताई नहीं थी एंड थोड़ी ना यूक्रेन एग्री करेगा। यूक्रेन ने तो बोल दिया हम तो मतलब ये दोनों के दोनों जगह हमारे ही है और आखिरी सांस तक हम लोग लड़ेंगे, राइट। ये तो यूक्रेन ने ओपनली बोल दिया है। सो ये एक नई कहानी में ट्विस्ट आ गई है। मिस्टर पुतिन ने इसके पहले कभी ये बात यहाँ पे बोली नहीं थी कि ये दो जगह को वो एज अ अलग कंट्री यहाँ पे घोषित करना चाहते हैं एंड ऑब्वियसली यूक्रेन थोड़ी ना एग्री होगा। तो ये मतलब इसके चलते अभी जो बातचीत है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। और दोस्तों इसके चलते अगर हम लोग बात करें तो अमेरिका ने तो मतलब अलग अलग सैंक्शन, मतलब बोलते हैं ना, इनके ऊपर पाबंदियां भी लगा दी। रशिया के ऊपर अमेरिका ने पाबंदी लगा दी, देन उसी के साथ साथ यूके ने भी पाबंदियां लगा दी। ये सुनने के बाद सब कुछ, देन जितने भी बाकी के भी यूरोपियन कंट्रीज है, पाबंदी मतलब इनके साथ जो डीलिंग्स रहती है इकोनॉमिकली वीक करने की बात चल रही है। मतलब रशिया चलो आप यूक्रेन के वो जगह जीत जाओगे, यूक्रेन भी जीत जाओगे, आगे क्या, आगे आप इतने इकोनॉमिकली वीक हो जाओगे कि कोई दूसरी कंट्री आपके ऊपर अटैक कर लेगी और फिर आप लड़ने के काबिल भी नहीं रहोगे। तो ये एक फिलहाल तो थ्रेट अभी रशिया को यहाँ पे बताया जा रहा है। यूक्रेन भी इसी टाइप का प्रेशर उनके ऊपर क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है। यूक्रेन लड़ नहीं सकता, यूक्रेन थोड़ा बहुत सर्वाइव करने के लिए लड़ेगा, जीतने की बात करें तो रशिया ही जीतेगा, ये हर किसी को यहाँ पे पता है। सो यहाँ पे क्या हो गया, यूके की बात करें, यूएस की बात करें, वो तो पूरी तरीके से चिढ़ चुके हैं कि मतलब अभी तक की जो बातचीत थी तो फिर वो क्या था, मतलब एक टाइम पास जैसी चीज़ें हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिली है। सो यहाँ पे उन्होंने इतना ही कहा है कि मतलब यूएस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, थोड़ा मैं पीछे जाना चाहूँगा, उन्होंने अपने नागरिकों को तो सीधा बोल दिया है कि यूक्रेन आप छोड़ ही दो, एम्बेसी को भी ऑलरेडी बहुत सारे पीछे भी आ चुके हैं, जितने भी बचे कुछ हैं उनको सभी लोगों को बोल दिया आप यूक्रेन छोड़ दो। मिस्टर पुतिन ऑलरेडी कुछ अपने दिमाग में चीज़ें सेट करके बैठ चुके हैं एंड ये बाकी की चीज़ें सिर्फ एक दिखावा है, बातचीत करना, हमें वॉर नहीं चाहिए, राइट, ये सारी चीज़ें मतलब एक दिखावा है, इसीलिए आप यहाँ पे यूक्रेन छोड़ दो, ये उन्होंने बात यहाँ पे कह दी है। तो ये सारी बातें अभी देखने को मिल रही, ये बिल्कुल भी अच्छी पॉइंट्स हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही है। सो ये अभी तक की कहानी हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। यूक्रेन जैसे मैंने आप लोगों को कहा, उन्होंने कहा है कि ये जो दो देश बनाने की वे तो बात छोड़ी दो, ये हमारे ही पार्ट्स है और हमारे ही रहेंगे। सो दोस्तों एज यूजुअल जैसे मैंने आप लोगों को कहा था कि इस तनाव के बाद अगर आप चेक करोगे यहाँ पे स्टॉक मार्केट नीचे रहेगा एंड क्रूड ऑयल देख सकते हो दोस्तों 98 तक आ चुका है क्रूड ऑयल। ब्रेंट की बात करें 100 को ही टच यहाँ पे होने वाला है, पता नहीं शायद से किया भी होगा। सो, मतलब बताने का मकसद देखिए आप लोग कि कितना ज़बरदस्त यहाँ पे प्रेशर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड इंडिया मतलब देखा गया तो इसमें डायरेक्ट तो इन्वॉल्व नहीं है, बट इनडायरेक्टली इंडिया की बैंड बज रही है, क्योंकि हम लोग क्रूड ऑयल तो इंपोर्ट करवाते हैं, डॉलर वहाँ पे महंगा हो रहा है, क्रूड ऑयल महंगा हो रहा है, तो डबल फटका इंडिया को लगते हुए देखने को मिल रहा है। पहले इन्फ्लेशन, महंगाई की मतलब सभी जगह से हम लोग को बैंड बजते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, यहाँ पे अभी जो ये मुद्दा है दोस्तों, ये यूनाइटेड नेशन में हम लोग को जाते हुए देखने को मिल रहा है। संयुक्त राष्ट्र में इमरजेंसी मीटिंग यहाँ पे बुलाई जा चुकी है, बट इनसे मुझे नहीं लगता कोई मामला यहाँ पे हल हो पाएगा। ये यहाँ पे सिर्फ मीटिंग यहाँ पे चलते रहते हैं। अगर किसी को ये मामला सॉर्ट करना है तो शायद से यूएस ही यहाँ पे कर सकता है कुछ तो, अगर मतलब ज़्यादा पावर दिखा के, वरना बाकी अगर चीज़ें देखा गया तो इतना कुछ खास नज़र यहाँ पे नहीं आ रहा है। इंडिया की बात करें तो इंडिया ने अपना स्टैंड वापस मतलब वही बताया उन्होंने कि हम लोग न्यूट्रल है, बट उन्होंने दोनों कंट्री को यही सलाह दी है कि आप बातचीत कर कर ही इस मसले को हल किया जाए।
ये भी इंडिया ने एक बात यहाँ पे बता दी है, जो कि हर किसी को पता है, आगे जाके भी इंडिया यही चीज़ यहाँ पे दोहराने वाली है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों चाइना ने तो सीधा सीधा रशिया को सपोर्ट जताया है, ये तो मैंने इसके पहले के भी वीडियो में आप लोगों को बताया था। एंड ये भी बात एक सामने आ रही है कि चाइना देखना चाहता है कि अगर रशिया अगर यूक्रेन के ऊपर अगर अटैक करता है फॉर एग्जाम्पल, तो कौन कौन सी कंट्री अगर बीच में आती है भी या नहीं। अगर वहाँ पे अमेरिका बीच में नहीं आता है तो शायद से चाइना ताइवान के ऊपर भी अटैक करने का प्लान बना सकती है। ये कुछ रिपोर्ट्स के जरिए बातें सामने आ रही है, ये थोड़ी ना मुझे पता होगा, बट मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और चाइना किस टाइप की कंट्री है हम सभी लोगों को यहाँ पे पता है। सो इसीलिए चाइना यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से इन सिचुएशंस को यहाँ पे ऑब्जर्व करने की कोशिश यहाँ पे करें। नो डाउट वो इंडिया के बारे में सोच भी नहीं सकते अटैक के बारे में, बट जो छोटी छोटी कंट्री रहती है उनमें चाइना इस तरीके की हरकत यहाँ पे कर सकती है। Then अगर हम लोग इंडिया विक्स की बात करें तो आप देख सकते हैं इंडिया विक्स लगभग साढ़े सोलह परसेंट। ये विक्स मतलब क्या, बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि सर विक्स बढ़ गया मतलब मार्केट नीचे, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। विक्स मतलब ये वॉलेटिलिटी इंडेक्स है। वॉलेटिलिटी मतलब बाजार कितना ज़्यादा ऊपर और नीचे भी जा सकते हैं दोनों। मतलब अगर अभी कोई अगर फॉर एग्जांपल मिस्टर पुतिन बोलते चलो ठीक है हम लोग मान लेते बातचीत कर लेते, मिस्टर पुतिन ऑफिशियली बोल देते, एक्चुअल में टैंक्स पीछे हट जाते, मिलिट्री पीछे हट जाती है, तो दोस्तों जितने तेज़ी से बाजार नीचे गया है उतने ही तेज़ी से वो वापस रिकवर कर सकता है, क्योंकि ये विक्स आप देख सकते हो 26 तक आ चुका है। सो वॉलेटिलिटी रहती है कि कितना ज़्यादा बाजार में अभी तनाव है। ये जो वॉलेटिलिटी है वो आपको बताता है कि मतलब तीन तीन चार चार परसेंट के भी मूव्स हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोनों साइड। ऐसा नहीं कि सिर्फ नीचे, जब हम लोग बिगनर रहते हैं हमें लगता है कि सिर्फ ये नीचे आएगा, ऐसा नहीं, ये भागने के लिए ऊपर भी भाग सकता है, बट उसके लिए नो डाउट वैसी पॉजिटिव खबर भी यहाँ पे आनी चाहिए। सो, अभी तक जितने भी अपडेट थे वो सारे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिए हैं। इंडिया का स्टैंड, चाइना की बात करें, यूनाइटेड नेशन की बात करें, क्रूड ऑयल की यहाँ पे बात करें, यूक्रेन की बात करें, यहाँ पे बाकी कंट्रीज़ की यहाँ पे बात करें। सो दोस्तों यहाँ पे अगर फाइनल अगर अभी तक की डेटा की बात करें तो यूक्रेन ने एक और अपडेट यहाँ पे दिया है कि यहाँ पे रशिया अभी और फर्दर मिलिट्री एक्शन मतलब एग्रेसिवली यहाँ पे हमारे ऊपर आने की कोशिश यहाँ पे कर सकता है। सो ये आखिरी अपडेट फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिला है। सो अगर आगे यहाँ पे क्या होने वाला है ये अगर आपको यहाँ पे जानना है तो आप सभी लोगों को पता है हमारे पास दो इंडेक्स है, एक है तो रशियन बाजार है वो आप लोग देख सकते हैं, जितने भी उसके बाकी के जितने इंडेक्स है उसको आप लोग ज़रूर फोकस में रख सकते हैं। And second one crude oil, ये दो चीज़ें आप लोगों ने फोकस में रखनी है। तो बाजार में एग्जैक्टली क्या चल रहा है इसका अंदाज़ा आप लोगों को यहाँ पे आ सकता है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को ये पूरा जितना भी डॉक्यूमेंट्री आप लोग बोल सकते हैं, अभी तो ये न्यूज़ चैनल जैसी हो गई, स्टॉक मार्केट कम न्यूज़ चैनल ही ज़्यादा है, बट चल जाता है, इसी चीज़ों के साथ डील करना पड़ता है। तो अगर आपको ये पूरा कहानी अच्छा लगा होगा तो चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड अगर अभी तक अगर आपने demat अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अब चाहो तो जरूर demat अकाउंट लिंक के थ्रू ओपन कर सकते हो। आपका नाम और कौन सा अकाउंट ओपन किया है ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो 25 वीडियो की लिस्ट है वो आप लोगों को मैं फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दूंगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।